नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Anjali. आज मैं आप लोगों को बताऊंगी haridrakhand के बारे में कि haridrakhand क्या होता है, कितनी मात्रा में लेना चाहिए, क्या इसके उपयोग होते हैं। haridrakhand की बात करते हैं तो एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कि काफ़ी प्राचीन टाइम से फेमस है और इसके मेनली जो हमारे जितने भी जैसे खांसी है, जुकाम है या जिनको बार बार रनिंग नोज रहती है या फिर जैसे स्किन पर रेड रेड कलर के चकत्ते बन जाते हैं, उन सब के अंदर हम haridrakhand को काम में लेते हैं। haridrakhand में अगर हम कंटेंट्स की बात करते हैं तो इसमें मेन कंटेंट होता है haridra, जो कि हल्दी होती है, त्रिफला होता है, त्रिकटु है, निशोथ है, अजवाइन है, कुटकी है, चित्रक, दालचीनी, एला, धनिया, अजमोता और लोहा भस्म और अभ्रक भस्म इसमें मेन धातु होती है। मेनली ये क्या करते हैं, नॉर्मल हम उसके उपयोग की बात करते हैं तो जैसे कि हमारी एलर्जी हैवी का मतलब होता है कि जैसे किसी भी गीले कपड़े के पहनने से या किसी डस्ट की वजह से हमें सडनली हमारी बॉडी के अंदर खुजली होने लग गई हो, रेड रेड कलर के चकत्ते बन जाते हैं, या फिर जैसे डस्ट की वजह से या जैसे हम बाहर धूप की वजह से सडनली निकलते हैं तो इन सब के अंदर भी हमें जैसे कि स्किन एलर्जी हो सकती है। या जैसे हमारे जैसे ब्रोंकियल्स है, ब्रोंकियल्स के अंदर क्या होता है कि नॉर्मल हमारी जो नॉर्मल ब्रोंकियल्स होती है वो ऐसी होती है, लेकिन अगर इसमें सूजन आ जाती है तो सूजन होने के कारण या एक्सेसिव कफ का सिक्रेशन होने के कारण क्या होता है, ये ब्लॉक हो जाता है। ये सब किसके कारण होती है, डस्ट पार्टिकल्स की वजह से, या फिर जैसे हमारा मौसम चेंज होता है तो मौसम चेंज होने की वजह से जिनको बार बार नाक से पानी आना आना या बार बार खांसी लंबे समय तक जिनको एक बार जुकाम होने के बाद में बनी रहती है, इन सब के अंदर हम इसमें haridrakhand को काम में लेते हैं। haridrakhand के अंदर जैसे मेलेस्मा, मेलेस्मा का मीन्स होता है कि जैसे हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है, जिसे हम नॉर्मल जैसे छाया पड़ना बोलते हैं, तो हाँ बॉडी के अंदर क्या होता है, पूरी स्किन का जो कलर है वो डिस्कलरेशन हो जाता है और ब्लैक ब्लैक कलर की स्किन हो जाती है। तो इसके अंदर भी हम नॉर्मल क्या आता है, haridrakhand को काम में लेते हैं। अब जैसे कि फंगल इन्फेक्शन है तो फंगल इन्फेक्शन के अंदर क्या होता है, जैसे कि ईस्ट का इन्फेक्शन हो या फंगल इन्फेक्शन है, जैसे कि हमारी बॉडी के अंदर एक छोटी छोटी फुंसियाँ हो जाती है, फुंसियाँ होकर के दूसरी जगह पे फैलने लग जाती है, तो इन सब के अंदर भी हमें haridrakhand को काम में लेते हैं। या फिर जैसे कि हमारे जैसे सिर है, सिर के अंदर जैसे क्या होता है कि खुजली हो रखी हो या फिर सोराइसिस के अंदर जैसे रेड रेड क्या होता है, यहाँ पे छोटी छोटी फुंसियाँ हो जाती है जैसे रोड डॉट डॉट कलर के, और उनमें से पानी जैसा निकल करके क्या होता है बार बार दूसरी जगह फैलती है और एक पपड़ी जैसी वाइट कलर की जम जाती है। तो जैसे जिनको बहुत ज़्यादा डेंड्रफ होता है या जिनके बहुत ज़्यादा मतलब वाइट बालों में बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं या वहाँ सिर में छोटी छोटी फुंसियाँ हो रखी है, तो इन सब के अंदर भी हम haridrakhand को काम में लेते हैं।
या जैसे मैंने बताया कि रेड रेड कलर के चकते हों और वहाँ पे ब्लिस्टर फॉर्मेशंस भी बन जाते हैं कभी कभी एलर्जी की वजह से, या किसी की जैसे मधुमक्खी के काटने से जिनको बहुत ज़्यादा एलर्जी होकर के बॉडी में रेड रेड कलर के चकते बन जाते हैं, या जो सडनली एकदम बाहर धूप में निकलते ही जिनको क्या होता है बॉडी जैसे फेस है हमारे जो जैसे मतलब सन के कांटेक्ट में आती है बॉडी का जो पार्ट है जो कवर नहीं रहता है उसमें रेड रेड कलर के स्पॉट जैसे या पूरी स्किन रेड हो जाती है, उसमें भी हम haridrakhand को काम में ले सकते हैं। ब्लेमिसिक में क्या होता है कि जैसे कि हमारे जैसे स्किन है उसमें क्या होता है रेड वाइट वाइट कलर के स्पॉट्स बन जाते हैं, जिससे जैसे नॉर्मल स्किन में जैसे स्किन का जो नॉर्मल कलर है उससे थोड़ा चेंज हो जाता है और ये ठीक नहीं होते हैं। तो इनके अंदर भी हम क्या करते हैं नॉर्मल haridrakhand को काम में लेते हैं। या जिनके बहुत ज़्यादा पिंपल्स हो रखे हैं उनके अंदर भी हम haridrakhand को काम में लेते हैं। या फिर जैसे जिनके हमारा जो प्राइवेट पार्ट है जैसे कि वेजाइना है या फिर जो जांघें होती है उनके बीच के अंदर भी क्या होता है पसीने, हाँ पसीने में क्या होता है फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसकी वजह से भी वहाँ पे क्या होता है बहुत ज़्यादा खुजली है, या जिनके बार बार खुजली होने की वजह से वहाँ पर रेडनेस हो जाती है, इरिटेशन होने लग जाती है, तो उनके अंदर भी हम इसको काम में ले सकते हैं। haridrakhand में अगर हम डोजेज की बात करते हैं तो नॉर्मल हमें जो haridrakhand है उसके अंदर क्या होता है कि अगर 12 साल से कम का जो बच्चा है उसके अंदर हम इसको देते हैं तो 5 ग्राम इसकी डोज को या तो हम खाना खाने के बाद में देना चाहिए, और साथ में अगर 12 साल से ज़्यादा का बच्चा है तो या एडल्ट है उसमें 10 ग्राम दे सकते हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है कि उसकी पेशेंट की एज क्या है, उसकी कंडीशन क्या है, उसकी अग्नि कैसी है। हम इसको दूध के साथ में या शहद के साथ में देते हैं। जिनको बहुत ज़्यादा कफ निकलता है तो उसके अंदर भी हम haridrakhand को शहद के साथ में चटाना चाहिए, या दूध भी हम ऐसे नहीं गर्म, हम इसको ठंडे दूध के साथ में मिला करके देना चाहिए जिनको स्किन एलर्जी रहती है। तो डोजेस में जैसे ग्रैनुल्स फॉर्म में रहता है और हम इसको कहते हैं सुबह शाम दे सकते हैं खाना खाने के बाद में भी। और अगर एडल्ट फॉर्म है, एडल्ट के अंदर या जो भी मतलब 20 साल से बाद की उम्र के हैं तो उसके अंदर हम खाना खाने से पहले भी इसको दे सकते हैं। अगर इसका जो टोटल टाइम पीरियड होता है कि हमें कितने टाइम तक लेना चाहिए, तो हमें इसे एक महीने तक इसको स्टार्ट रखना चाहिए। उसके बाद में हमारे डॉक्टर से इसको एक बार कंसल्ट करके चालू रखना या बंद करके उसके बारे में पूछना चाहिए। साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जैसे हमारी हल्दी है, हल्दी का जो वीर्य होता है वो उष्ण होता है, तो उष्ण होने के कारण एक तो क्या होता है बॉडी टेम्परेचर है उसको क्या करता है इंक्रीज रखेगा। साथ ही साथ में जैसे बहुत ज़्यादा इससे एसिडिटी की प्रॉब्लम भी देखने को मिल सकती है, पेट में भरा हुआ बड़ा फील होता है जैसे कि आफरा आ रखा है, या फिर जैसे नॉर्मल जिनको क्या होता है मुंह में गर्मी की वजह से छाले भी देखने को मिल सकते हैं। तो इसकी जो डोज है, इसकी जो मात्रा है वो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लेनी चाहिए। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करते हैं तो जिनको जैसे इसमें क्या होता है कि हम haridrakhand बनाते हैं तो उसमें हम जो चीनी है उसकी चाशनी लेकर के बनाते हैं। तो जिनको शुगर की प्रॉब्लम्स रहती है, तो जो डायबिटीज़ पेशेंट है उसको हम इसको नहीं देना चाहिए। साथ ही साथ में जो स्टार्टिंग के जो थ्री मंथ होते हैं, उस थ्री मंथ के अंदर क्या होता है कि प्रेग्नेंट महिलाओं को इसको नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये उष्णवीर्य होने के कारण अबॉर्शन होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। इसलिए इसको प्रेगनेंसी के जो स्टार्टिंग थर्ड मंथ होते हैं, तीन मंथ होते हैं, उसमें इसको अवॉइड करना चाहिए। I hope आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर haridrakhand या स्किन से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। I hope आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। Thank you.